नमस्कार, Kashmiri Pandit Culture में मैं उज्जवल हांडू आपका स्वागत करती हूँ। ललवाकों की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ दो और ललवाक। जैसा कि आप जानते ही हैं कि माता लल्लेश्वरी एक शैव योगिनी थी, इसलिए उनका प्रत्येक वाक योग की अलग-अलग अवस्थाओं के बारे में साधक को शिक्षा देता है। अपने जीवन में सहनशीलता बरत कर ही कोई साधक योग में आगे बढ़कर ईश्वर को पा सकता है। इसी बात को ललद्यद अपने इन वाकों द्वारा समझाती हैं। तो चलिए पढ़ते हैं आज के ये वाक, जानते हैं इनका अर्थ और समझते हैं इनका गूढ़ अर्थ। तो पहला वाक है, Chaalun chhu wuzmal त त्रटै, Chaalun chhu मंद्यन गटकार, Chaalun chhu पान पनुन कडुन ग्रटै, हता माल संतोष वाती पानै। इस वाक्य की पहली पंक्ति है Chaalun chhu wuzmal त त्रटै। इस पंक्ति में Chaalun का अर्थ है सहन करना और wuzmal आकाश में चमकने वाली बिजली को कहते हैं और त्रट बिजली की कड़कड़ाहट या वज्रपात। तो इस पंक्ति का अर्थ हुआ कि आकाशीय बिजली और वज्रपात को सहना है। दूसरी पंक्ति में वे कहती हैं Chaalun chhu मंद्यन गटकार। यहाँ पर मंद्यन गटकार का अर्थ है मध्यान्ह में अंधकार, यानी भरी दोपहरी में अंधकार हो जाना। तो इस पंक्ति का अर्थ हुआ कि यदि दोपहर में अंधेरा भी हो जाए तो वह भी सहना है। तीसरी पंक्ति में वे कहती हैं Chaalun chhu पनुन पान कडुन ग्रटै। यहाँ पर पनुन पान का अर्थ है अपने आप को और कडुन ग्रटै का अर्थ है चक्की में से निकालना। तो इस पंक्ति का अर्थ हुआ कि अपने आप को चक्की में चलाना भी हमें सहना पड़ेगा। वाक की चौथी पंक्ति में वह कहती हैं कि हतामाल संतोष वाती पाने। यहाँ पर हतामाल संतोष का अर्थ है कि हे प्रिय संतोष करो और वाती पाने का अर्थ है कि स्वयं मिल जाएगा। तो इस पंक्ति का अर्थ हुआ कि हे प्रिय तुम धैर्य रखो, तुम्हारा लक्ष्य तुम्हें स्वयं मिल जाएगा। आइए अब जानते हैं इसका गूढ़ अर्थ क्या है। इस वाक्य द्वारा माता लल्लेश्वरी साधक को सहनशील होने की शिक्षा दे रही हैं। ईश्वर को पाने में साधक को अनेक तरह के कष्ट सहने पड़ते हैं, चाहे परिस्थितियां कितनी ही विपरीत हो, उनसे विच-, उसे विचलित नहीं होना चाहिए। इस समय उसे धैर्यपूर्वक जो भी तकलीफ आए उसे सहन कर प्रयास करते रहना चाहिए और अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहना है। इसी के द्वारा वह ईश्वर को पा सकता है और आध्यात्मिक उन्नति अपनी कर सकता है। आइए अब पढ़ते हैं आज का दूसरा वाक, जो कि इस प्रकार है। Soboor chhuy zyur marts तो नोनै, ख्यान छुई ट्योठ तो खेयस कुस। Soboor chhuy सोन सुंद टूरै, मौल छुस थोद तो हेयस कुस। अब जानते हैं इसका अर्थ। इस वाक्य की पहली पंक्ति है Soboor chhuy zyur marts तो नोनै। इसमें Soboor का अर्थ है सब्र या धैर्य। zyur marts तो नोनै का अर्थ है जीरा, काली मिर्च और नमक। तो पहली पंक्ति का अर्थ हुआ कि धैर्य जीरा, काली मिर्च और नमक के समान है। दूसरी पंक्ति में वह कहती हैं कि ख्यान छुई ट्योट तो खेयस कुस। इसमें ख्यान छुई ट्योट का अर्थ है खाने में वह कड़वा है, तो खेयस कुस का अर्थ है तो खाए कौन। तो इस तरह दूसरी पंक्ति का अर्थ हुआ कि खाने में यह कड़वा है तो भला खाए कौन। तीसरी पंक्ति में वह कहती हैं कि Soboor chhuy सोनसुन टूरै। इसमें सोनसुन टूरै का अर्थ है सोने की थाली। तो इस पंक्ति का अर्थ हुआ कि धैर्य रखना सोने की थाली के समान है। और चौथी पंक्ति में वह कहती हैं कि मौलछुई थोद हेयस कुस। इसमें मौलछुई थोद का अर्थ है कि इसका मूल्य बहुत अधिक है, तो हेयस कुस का अर्थ है कि तो भला इसे खरीदेगा कौन। तो इस पंक्ति का अर्थ हुआ कि इसका मूल्य बहुत अधिक है तो भला इसे कौन खरीदे। आइए आगे जानते हैं इसका गूढ़ अर्थ क्या है। इस वाक्य में माता ललेश्वरी साधक को धैर्य का मूल्य समझा रही हैं, क्योंकि जो व्यक्ति आध्यात्म की राह पर चल रहा हो उसके लिए धैर्य रखना बहुत ही आवश्यक है। धैर्यवान व्यक्ति का मन भटकता नहीं है और साधना के लिए यह बहुत ही ज़रूरी है कि मन स्थिर रहे और इधर-उधर ना भटके। तो इस वाक्य में वह कह रही हैं कि सब्र जीरा, काली मिर्च और नमक की तरह कड़वा है, तो भला इसको कौन खाए, क्योंकि कड़वी चीज़ खाना बहुत कठिन है, यह हर किसी के बस की बात नहीं है, इसीलिए अधिकतर लोग तो इससे बचते रहते हैं। लेकिन साधना में लगे व्यक्तियों को तो अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, जो कि केवल धैर्य से ही पार करी जा सकती है।
इसी तरह वह धैर्य की तुलना सोने की थाली से करती हैं और कहती हैं कि इसका मूल्य बहुत अधिक है, इसलिए कोई इसे खरीद नहीं सकता। यानी धैर्य बहुत बेशकीमती है। धैर्य रखना हर किसी के बस की बात नहीं है। कोई कोई मनुष्य ही धैर्य धर कर ईश्वर को पा सकता है। तो यह था Lalvaak पर मेरा आज का वीडियो। आशा करती हूँ आपको पसंद आया होगा। आप इसे लाइक और शेयर करें और मेरे सभी वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। एक नए वीडियो के साथ जल्द ही आपसे दोबारा मिलती हूँ। तब तक के लिए नमस्कार।